हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। आज हम बात करने वाले हैं POWER OF COMPOUNDING के बारे में। कंपाउंडिंग जो एक टर्म होती है मैथमेटिक्स में या stock market के अंदर या इन्वेस्टमेंट के अंदर, वो होती है चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, तो उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो हम पहले ये मान लेते हैं कि लेफ्ट में मेरा जो ये जो दाढ़ी वाले अंकल है ये ए है और जो बिना दाढ़ी वाले हैं वो बी है। ठीक है, तो ए ने जो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी वो अपने 35 साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी और बी ने जो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी वो 25 साल की उम्र में स्टार्ट करी। तो ए ने जो मंथली इन्वेस्टमेंट करी वो एक हज़ार रुपये की करी, सेम बी ने भी जो इन्वेस्टमेंट करी वो एक हज़ार रुपये की करी पर मंथ। जो ए का इन्वेस्टेड पीरियड था वो 25 साल का था, वेयर जो बी का इन्वेस्टेड पीरियड था वो 35 साल का था। टोटल इन्वेस्टमेंट जो हुई वो ए की 25 साल में वो 3 लाख रुपए की हुई। ठीक है, और जो टोटल इन्वेस्टमेंट बी की हुई वो चार लाख बीस हजार रुपए की हुई। अब देखते हैं रिटायरमेंट अमाउंट जो ए का निकल के आएगा वो निकल के आएगा एक करोड़ बारह लाख रुपए, जबकि जो रिटायरमेंट अमाउंट बी का होगा वो निकल के आएगा जो ए के अमाउंट से भी डबल से ज्यादा है, दो करोड़ तिरसठ लाख रुपए। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं कि जो डिफरेंस था वो 10 साल का ही है बेसिकली। तो 10 साल के डिफरेंस के अंदर जो कंपाउंडिंग का जो पावर हुआ वो देखिए आपके वो डबल से भी ज़्यादा उस अमाउंट को ले गया। तो इसीलिए बोला जाता है कि start investing early and witness the power of compounding. तो इसीलिए जितनी जल्दी से जल्दी आप इन्वेस्टमेंट चालू कर सकते हैं उतना जल्दी से जल्दी इन्वेस्टमेंट चालू करिए, चाहे छोटे अमाउंट से करिए, it doesn't matter कि आपको एक हज़ार ही लगाना है, आप सौ रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो जितनी जल्दी आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करेंगे उतना ही आपको कंपाउंडिंग का जो बेनिफिट है वो देखने को मिलेगा आपके पोर्टफोलियो के अंदर over a long period of time. ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी आपके पैसे को ग्रो करवाने के लिए मेरी तरफ से। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.